यह है आम का सूखा अचार। इसमें तेल मसाले बहुत कम लगते हैं। तेल कम है तो इसे आप ट्रैवलिंग में या टिफ़िन में आसानी से ले जा सकते हैं। टेस्ट में इतना ज़्यादा अच्छा है कि इसे आप एक बार बना लेंगे तो हर साल ज़रूर बनाएंगे और सेल्फ लाइफ एक साल से भी बहुत ज़्यादा। नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं। ये एक किलो कच्चे आम, जब आप इन्हें बाज़ार से ख़रीदें तो देख लें पूरे फर्म हो, इनके स्किन के ऊपर दाग धब्बे ना हो, पिलपिले ना हो, अच्छी वैरायटी के आम लाएं। पहले पानी में दस घंटे भिगो दिए, इसके बाद धोकर निकाल लिए और इन्हें पाँच छः घंटे तक सुखा लिया। और सबसे पहले इसका डंठल हटा देंगे काट कर, छीलना नहीं है इन्हें। आम के अंदर की गुठली टाइट होती है, हम इसे गुठली सहित काटें तो हमारे लिए बहुत मुश्किल होती है, इसलिए हम इसका पल्प उतार लेंगे और फिर इसे अपने मनपसंद के पीसेस में काट लेंगे। गुठली छोड़ दें। हाँ, पल्प से अपनी पसंद के अनुसार टुकड़े बना लेते हैं। देखिए, थोड़े से बड़े बना रही हूँ क्योंकि ये सूखा अचार बनाना है तो ये टुकड़े बाद में छोटे हो जाएंगे। जब हम अचार सर्व करते हैं, टुकड़े बड़े हैं तो अचार काफ़ी वेस्ट हो जाता है। इस तरह के टुकड़े बना लिए हमने। ये हमने काट कर तैयार कर लिए और इन्हें काटने में सिर्फ पाँच मिनट लगे। और ये जो गुठलियाँ निकली हैं इनको आप उबाल लें तो मीठी चटनी बना सकते हैं, पना बना सकते हैं, तो इन्हें भी आप काम में ले सकते हैं। अब इनमें डाल देते हैं दो tbsp नमक और एक tbsp हल्दी पाउडर और अब इन्हें अच्छे तरीके से मिला दीजिए। इनके अंदर नमक आ गया है। अब ये अपने अंदर से जूस रिलीज करने लग जाएंगे। इसे ढककर आप सूखी जगह पर रख दीजिए। शाम तक ये थोड़े से लूज हो जाएंगे। शाम को अच्छे तरीके से चमचे से चलाइए। फिर दूसरे दिन चौबीस घंटे के बाद ये और लूज हो जाएंगे, फिर से चला दीजिए और तीसरे दिन हम इसका अचार बनाएंगे। तो अब इसे रख देते हैं और मिलते हैं इसके बाद। और आज तीसरा दिन है। अब आप देखिए इनमें कितना सारा जूस निकल के नीचे आ गया है और आम हल्के से गल गए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्के से नरम हो गए हैं। तो अब इस जूस में से इन आम को निकालना है, तो इन्हें छान लेते हैं। कोई भी छलनी ले लीजिए और ये आम के टुकड़े इस छलनी में रखते जाइए ताकि जूस होगा इनके अंदर से वो नीचे प्याले में निकल जाएगा। हमने इसे दो दिन के लिए रखा है। अगर आप किसी काम में बिजी हो जाते हैं तो तीन दिन या चार दिन रखकर भी इसे ले सकते हैं। पाँच मिनट इन्हें ऐसे ही रखे रहने देते हैं ताकि पूरा जूस इनसे निकलकर प्याले में नीचे पहुंच जाए।
और देखिए सारा जूस इसमें वो निचोड़ के प्याले में आ गया। अब इन आम के टुकड़ों को सुखाने के लिए एक ट्रे में फैला लेते हैं। तो ये ट्रे और इसमें ये टुकड़े डाल दीजिए। और ये जो जूस निकला है इनसे, इसे एक ही प्याले में करके संभाल कर फ्रिज में रख दीजिए। बाद में जब अचार बनाएंगे तो ये अचार में यूज होगा। आम के टुकड़े इकहरे कर दीजिए ताकि जल्दी से सूख जाए। बिल्कुल पूरी तरीके से नहीं सुखाने हैं, जो इनके अंदर जूस जूस वाटर सा दिख रहा है बस वो ड्राई करना है। तो आपके यहाँ अगर धूप आती है तो इन्हें तीन चार घंटे की धूप में रख दीजिए। धूप नहीं आती है आप इन्हें पंखे में सात आठ घंटे के लिए या ओवरनाइट रख दीजिए। तो मैं भी इन्हें सुखाने के लिए रख देती हूँ। ये आम हमने ओवरनाइट पंखे में रख लिए और सुबह दो घंटे की धूप दिखा दी। तो थोड़ी सी धूप मिल जाए तो और ज़्यादा अच्छा है, और धूप नहीं है तो कोई बात नहीं है, पंखे में ही आप ऐसे सूखे सूखे से दिखने लगे। हल्के सूखे हैं, अंदर से तो ये गीले हैं लेकिन ऊपर ऊपर से सूख गए हैं। हाथ में लेंगे तो कोई पानी या गीलापन बिल्कुल नहीं आएगा। अब इनके लिए मसाला तैयार करते हैं। तो आइए गैस के पास, कढ़ाई में डाल देते हैं दो टेबल स्पून सौंफ और एक टेबल स्पून मेथी के दाने। मीडियम फ्लेम पर इन्हें एक मिनट भून लेते हैं। इनका कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना, ज़्यादा बिल्कुल नहीं भूनना है, हल्का सा भूनना है ताकि इनकी नमी दूर हो जाए। आप इन्हें धूप में सुखा रहे हैं तो भूनने की भी ज़रूरत नहीं है। एक मिनट इन्हें भून लिया। ये दो टेबल स्पून सरसों, काली सरसों है ये, इसकी जगह आप राई भी ले सकते हैं। हल्का सा भूनना है बस आधा मिनट। ये भी हो गई। इन्हें ठंडा होने दीजिए और तब तक अचार के लिए तेल तैयार कर लीजिए। ये एक तिहाई कप सरसों का तेल, इसमें डाल देते हैं आधा छोटी चम्मच अजवाइन और एक चौथाई छोटी चम्मच हींग। फ्लेम मैंने बंद कर दी और इसी गरम तेल में डाल देंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। तेल तैयार हो गया और जो मसाले ठंडे होने के लिए रखे थे वो भी ठंडे हो गए। इन्हें दरदरा पीस लेते हैं और ये पिस गए। और ये जो आम हमने गलाए थे पहले नमक हल्दी में, इसके बाद इसमें से पानी निकला था वो, और इसमें से हम आधा कप पानी ले लेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है। और ये पानी थोड़ा सा बच गया है, आप चाहें तो इसे चटनी में यूज़ कर सकते हैं। ये सूखे वाले आम ले लिए, इसमें डाल दीजिए ये मसाले, सारे दरदरे कुटे मसाले गए। और ये एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आप एक ही तरह की मिर्च भी डाल सकते हैं। और ये दो टेबल स्पून नमक, पहले भी हमने इसमें नमक डाला था आम गलाने के लिए, ये और नमक, आधा कप इनसे निकला हुआ पानी, तेल तैयार किया था वो तेल। अब सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए।
मसाले आम के अंदर अच्छी तरीके से मिल गए और ये तेल पानी काफ़ी दिख रहा है तो अब और पानी डालने की हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस अब आप इसे ढककर रख दीजिए दो दिन के लिए और रोज़ाना शाम को एक बार अच्छे तरीके से चला दीजिए। ये मसाले पूरे पानी तेल के अंदर से फूल जाएंगे और आम के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएंगे। तो दो दिन के बाद फिर से देखते हैं इसे। ये आम का सूखा अचार बनकर तैयार हो गया। दो दिन पहले हमने इसमें मसाले मिलाए थे, मसाले पूरे फूल गए, आम के टुकड़ों में एब्जॉर्ब हो गए। बहुत ही टेस्टी अचार बना है ये। और ये ऐसा ही सूखा हम कंटेनर में भरकर रखेंगे। अब बिल्कुल ऑयल नहीं डालना है और ये अचार पूरे साल भर तक चलेगा। लेकिन आपकी शिकायत रहती है, बहुत सारे कमेंट आते हैं कि अचार ख़राब हो गया, थोड़ा सा अचार की केयर नहीं करते तो कभी-कभी अचार ख़राब हो जाता है। ये जो विनेगर है चाउमीन में डाला जाता है, वो दो टेबल स्पून विनेगर डाल दीजिए अचार में। आप चाउमीन में तो हमेशा खाते ही रहते हैं इसे। इतने अचार में दो टेबल स्पून विनेगर डाल दें, फिर आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए। आप इसको रफली भी हैंडल करेंगे ना तो भी अचार ख़राब नहीं होगा। विनेगर से अचार प्रिजर्व हो जाता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो ये अचार तैयार हो गया। इसे हम कंटेनर में डाल देते हैं। कोई भी कांच का कंटेनर ले लीजिए, चीनी मिट्टी का भी चलेगा। उसे अच्छे तरीके से धोकर धूप में ज़रूर सुखाइए। कंटेनर में कैसी भी नमी नहीं रहनी चाहिए। अचार को भर दिया, कंटेनर बंद करके रख दीजिए। जब भी अचार खाना हो सूखी चम्मच से निकालिए और इसे एंजॉय कीजिए। आम का सूखा अचार बनकर तैयार है और खुशबू इतनी अच्छी आ रही है जैसे कि अचार की दुकान के पास से निकल गए हों। आप इस अचार को कंटेनर में भरें, वो साफ और सूखा हो। जब भी अचार को सर्व करें, चम्मच से निकालें, वो सूखी होनी चाहिए। बस कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं रखना। ये अचार आपका साल भर से भी ज़्यादा चलेगा और आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो आप इसे इसी सीज़न में ज़रूर बनाकर खाइए और मुझे बताइए कैसा लगा, और ये भी बताइए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है। अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।